आज मैं insulin के डर पे बात करना चाहूँगा। जब भी किसी भी पेशेंट की diabetes डायग्नोज होती है तो उसके मन में चाहे अनचाहे एक डर होता है, insulin का डर, कि मुझे insulin तो नहीं लगाना पड़ेगा डॉक्टर साहब। हर व्यक्ति की शुगर या ब्लड ग्लूकोज लेवल insulin ही कंट्रोल करता है, अंदर से निकलने वाला insulin जो पेंक्रियाज से निकलता है। जब diabetes किसी की हम डायग्नोज करते हैं तो उसमें वो insulin पर्याप्त रूप से नहीं निकल पाता, या जितना उसे insulin चाहिए उतना वो insulin बना नहीं पा रहा है, या बना पा रहा है तो वो insulin उतना पर्याप्त रूप से काम नहीं कर पा रहा है, insulin रेजिस्टेंस हो गया है। जब हम टैबलेट्स लेते हैं तो वो insulin के माध्यम से ही काम करती हैं, मोस्टली टैबलेट्स या तो insulin का लेवल बढ़ाती हैं या insulin की सेंसिटिविटी बढ़ाती हैं, जितना insulin है वो बेटर काम करे। तो जब किसी पेशेंट में जो बीटा सेल ऑफ पेंक्रियाज हैं जो insulin बनाती हैं वो इस हद तक डिस्ट्रॉय हो जाएं कि वो अब insulin बना ही नहीं पा रही हैं, बिल्कुल ही कम बना पा रही हैं, तो टैबलेट्स फेल होने लगती हैं। तो हमें बाहर से insulin लगाने की ज़रूरत पड़ती है। बाहर से insulin लगाने में डर लगता है, सुई लगेगी डॉक्टर साहब। तो मैं ये बताना चाहता हूँ, आजकल आने वाले जितने भी insulin हैं वो ऑलमोस्ट पेनलेस रहते हैं। बस लगाने की टेक्निक सीखना ज़रूरी है। यदि आपकी टेक्निक ठीक है तो वो प्रैक्टिकली पेनलेस रहता है। तो insulin का डर ज़्यादा तो मन में बैठा होता है। जो लोग insulin प्रैक्टिकली लगा रहे हैं, यदि आप उनसे पूछें तो उनको उस insulin लगाने से डर नहीं लगता है, क्योंकि वो समझ चुके हैं कि ये पेनलेस चीज़ है और उनको उनकी शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है। Thank you.